MK JAIN CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। नमस्कार, मैं डॉक्टर MK Jain. Rajasthan सरकार ने rajasthan के स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत बड़ी योजना का पिछले दो साल से आगाज किया है और उस योजना का नाम है मुख्यमंत्री अनुप्रति योजना। ये जो मुख्यमंत्री अनुप्रति योजना है, इस योजना से rajasthan के मूल निवासी जिन्होंने दसवीं कक्षा उत्तीर्ण कर ली है, टेंथ क्लास पास कर ली है और जिनके 60 परसेंट से ऊपर मार्क्स हैं और जिन्होंने इलेवेंथ क्लास में साइंस बायोलॉजी या साइंस मैथमेटिक्स लिया है और साथ में वो मेडिकल या इंजीनियरिंग की आईआईटी के लिए तैयारी करना चाहते हैं, तो अब आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थियों के लिए ये मुख्यमंत्री अनुप्रति योजना एक ऐसी योजना है जिससे ये सब बच्चे अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। अब मैं इस योजना के बारे में आपको बताना चाहता हूं, पर पहले एलिजिबिलिटी के बारे में बता दूं ताकि आप तैयार कर लें। आप जब इस वीडियो को सुन रहे हैं तो अपने साथ में कॉपी पेन लेकर बैठिए ताकि आप नोट बुक में आप नोट कर लें, पेपर पे नोट कर लें कि आपको करना क्या है। तो मुख्यमंत्री अनुप्रति योजना के लिए एलिजिबल जिन्होंने इस साल टेंथ क्लास को पास कर लिया है 60 परसेंट से ज्यादा मार्क्स से। मैं फिर बोल रहा हूं, कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं। अभी जो टेंथ क्लास में बच्चे पढ़ रहे हैं उनके लिए यह योजना नहीं है। जिन्होंने टेंथ क्लास को इस बार पास कर लिया है और जिनके 60 परसेंट से ऊपर मार्क्स हैं वो बच्चे इसके लिए एलिजिबल हैं। या जो बच्चे इलेवन से ट्वेल्थ में आए हैं और जिनके टेंथ में 60 परसेंट से ऊपर थे वो एलिजिबल हैं। या जिन बच्चों ने ट्वेल्थ क्लास को इस बार पास कर लिया लेकिन टेंथ क्लास में 60 परसेंट से ज्यादा थे वो बच्चे एलिजिबल है। मतलब टेंथ क्लास के परसेंटेज को आपको सोचना है कि मेरे टेंथ क्लास में कितने परसेंटेज थे। क्लियर? अगर मेरे टेंथ क्लास में 60 परसेंट से ज्यादा थे और अभी मैं इलेवेंथ क्लास में हूं, चाहे मैं ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहा हूं, चाहे मैंने ट्वेल्थ क्लास को पास कर लिया है और मैं मेडिकल, मेरे साइंस बायोलॉजी थी या इंजीनियरिंग, मेरे साइंस मैथमेटिक्स थी, तो फिर मैं इस योजना में पार्टिसिपेट कर सकता हूं। आई थिंक कौन एलिजिबल है ये आपको क्लियर हो गया। अब एलिजिबिलिटी में एक प्रश्न उठता है, क्या केवल एसटी के लिए, केवल एससी के लिए? नहीं, सरकार ने इस योजना को आप किसी भी जाति, धर्म, संप्रदाय के हों, आप माइनॉरिटी में हो, आप एसटी में हो, आप एससी में हो, आप ओबीसी में हो, आप जनरल में हो, एक ही क्राइटेरिया रखा है कि वो सब बच्चे जिनके पिताजी की आय आठ लाख से कम है, इकोनॉमिक आर्थिक रूप से कमजोर हैं, वो सब बच्चे इस योजना के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं और योजना का लाभ ले सकते हैं। इसलिए अब आपको ये नहीं सोचना है कि मैं एसटी कैटेगरी में होऊंगा तो मुझे लाभ मिलेगा या एससी में मिलेगा या ओबीसी में, नहीं, आपको ये नहीं सोचना है। आप एक सोचिए कि आर्थिक रूप से आठ लाख से आपके पापा की आय कम होनी चाहिए और अगर पिताजी सरकारी नौकरी में है तो लेवल ग्यारह तक के जो एम्प्लॉय हैं वो एलिजिबल है इस योजना का लाभ लेने के लिए उनके बच्चे। ठीक है, ये आपके पापा बेटर तरीके से जानते हैं कि लेवल ग्यारह क्या होता है। ठीक है, आठ लाख से कम आए। अब करना क्या है, सब कुछ मामला ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन इसमें कुछ भी नहीं होता है, सब कुछ ऑनलाइन होता है। आपको सबसे पहले डॉक्यूमेंट को कलेक्ट करना है। सबसे पहला डॉक्यूमेंट है टेंथ क्लास की मार्कशीट। अब आपको नोट करने वाली बात आ गई है, नोट करिए। टेंथ क्लास की मार्कशीट नंबर टू, दूसरा मूल निवास प्रमाण पत्र के आप rajasthan के मूल निवासी हैं, तीसरा जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, जन आधार कार्ड, आपका आधार कार्ड और ईडब्ल्यूएस। अगर कोई जनरल कैंडिडेट है, ओबीसी में है तो उसके पास इकोनॉमिक वीक सेक्शन ईडब्ल्यूएस का कार्ड होना चाहिए। एक बार फिर रिपीट कर देता हूं, टेंथ की अंक तालिका, टेंथ की मार्कशीट, नंबर टू मूल निवास जिससे प्रूव हो कि आप rajasthan के मूल निवासी हैं, नंबर थ्री जन आधार कार्ड और आधार कार्ड, नंबर फोर ये दो बड़े इंपॉर्टेंट है, आय प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र, एंड नंबर फाइव मैंने आपसे ये कहा कि आपके पास में ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, अगर आप जनरल या ओबीसी में तो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। और इनमें से इन सब में आपकी नाम की स्पेलिंग वही होनी चाहिए जो टेंथ क्लास की मार्कशीट में लिखी हुई है। अगर ऐसा नहीं है तो आप तुरंत ई मित्र पे जाकर इसको करेक्शन करवा दीजिए। 48 आवर्स या दो दिन में, तीन दिन में ये कंप्लीट करेक्ट हो जाते हैं। और अपने जन आधार या आधार कार्ड से अपने मोबाइल नंबर को अटैच करवा दीजिए। ये बहुत बहुत जरूरी टास्क है। क्लियर? तो मैंने आपको बता दिया है ये सब चीज, और इन सब ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को लेकर आपको ई मित्र पे जाना है और एसजेई सोशल जस्टिस डिपार्टमेंट की जो साइट है, वेबसाइट सामाजिक न्याय विभाग की, उस साइट पे जाके मुख्यमंत्री अनुप्रति योजना के फॉर्म को भरना है। ये फॉर्म 10 तारीख से निकल चुके हैं, अब आपको भरना प्रारंभ करना है। हो सकता है क्योंकि ये पहले जयपुर से फॉर्म वहाँ से रिलीज होता है, फिर यहाँ तक आ, ये फिर आप डिस्ट्रिक्ट वाइज इसको अलग अलग भरते हैं आप कहीं पर भी। हो सकता है एक दो दिन आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन फॉर्म का सेकंड स्टेज निकल चुका है और आपको निगाहें रखनी है, तुरंत ई मित्र पे जाके देखना है और वेबसाइट के थ्रू आपको फॉर्म को भरना है, अपना एक फोटो भी लेकर वहां पर साथ में जाना है। इस योजना के तहत अगर आपका चयन हो जाता है तो मान के चलिए आपको मेडिकल और आईआईटी की तैयारी पूर्णतया निःशुल्क मिलेगी, फिर आपको कहीं भी उसके लिए एक रुपया भी देने की आवश्यकता नहीं है। क्लियर? ये बात आप ध्यान रखें। नंबर टू, आप जब फॉर्म भरने जाएंगे नीट का या आईआईटी का, तो वहां पर कोचिंग सेंटर के नाम आएंगे। जैसे हम MK Jain Classes में हैं तो MK Jain Classes का Udaipur संभाग के लिए नाम MK Jain Classes का है, तो आप जो है वो MK Jain Classes को सेलेक्ट कर लीजिए, या फिर आपकी इच्छा Udaipur से बाहर पढ़ने की है तो आप उनको भी सेलेक्ट कर सकते हैं, बहुत सारे नाम है वहां पर। लेकिन अगर आप Udaipur में ही करना चाहते हैं तो Udaipur में तो केवल MK Jain Classes है और आप उसको सेलेक्ट कर सकते हो। यहां पर अंडर वन रूफ जो संभाग की सबसे बेस्ट फैकल्टी है वो आपको पढ़ाती है। इस योजना के तहत आपको बुक्स दी जाती है, आपको ड्रेस दी जाती है, आपको बैग दिया जाता है, हर पंद्रह दिन में मेडिकल आईआईटी का टेस्ट होता है और बहुत अच्छी तरह से तैयारी होती है। लास्ट ईयर भी कई बच्चों का इस योजना के तहत चयन हुआ है। अगर आप Udaipur से बाहर से आ रहे हैं तो आपको हॉस्टल का भी सरकार अस्सी हजार रुपये देती है, चालीस हजार रुपये प्रति वर्ष देती है। इट मीन्स आप दो साल अगर इलेवेंथ में हैं तो इस योजना का लाभ ले सकते हैं। क्लियर? और तो वो आपको हॉस्टल की रसीद वगैरह अपलोड करनी पड़ेगी अपने कोचिंग संस्थान के माध्यम से और आपको वो भी पैसा आपके खाते में डायरेक्ट आएगा। तो मेरे ख्याल से मैंने मुख्यमंत्री अनुप्रति योजना के लिए सारी सूचना आपको दे दी है। अब ये आपको देखना है कि आपको इस योजना का लाभ लेना है या नहीं लेना है। आई थिंक मैं ऐसा सोचता हूं कि ये इतनी अच्छी योजना है कि आप इस योजना का लाभ लेकर आप अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। इसलिए देरी मत करिए, तुरंत अभी ही अपने डॉक्यूमेंट्स को देखिए सबसे पहले, और आप MKJain Classes private limited Udaipur में आप वेबसाइट पे जाके हमारे लोकेशन को देख सकते हैं और आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे काउंसलर्स आपकी मदद करेंगे कैसे फॉर्म को भरें, क्या है, ये सब चीज़ें आपको हम बता सकते हैं। तो कहते हैं देरी नहीं करनी चाहिए अच्छे कामों के अंदर।
क्योंकि अच्छे <laughs> कामों में जब देरी करते हैं तो अच्छी चीज़ हाथ से निकल जाती है। सरकार ने आपके लिए एक इतनी अच्छी सी योजना बनाई है, तो अगर आपके 60% से ज़्यादा मार्क्स है, केवल टेंथ को देखिए, बाकी किसी को देखने की ज़रूरत नहीं है, तो आप अच्छी तरह से इस योजना का लाभ ले सकते हैं। इस योजना को करते करते अपने कॉलेज को भी कंटिन्यू रख सकते हैं, कोई रुकावट नहीं है, अपनी school में पढ़ सकते हैं, आपको school छोड़ने की भी आवश्यकता नहीं है और इस योजना का पूरा पूरा अपने समय अनुसार आप लाभ ले सकते हैं। I hope you like this video. Please share among your friends. Thank you so much. All the best. Have a great time.